N C C भर्ती में पूछे गए प्रश्न सौ परसेंट सिलेक्शन होगा। फ्री मॉडल पर टू, क्लास मात्र पचास मिनट का होगा और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन सत्तर होंगे और सत्तर नंबर का क्वेश्चन है। तो टेस्ट आप पूरा देंगे, इस पर डिपेंड करता है आपका एनसीसी में सिलेक्शन। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का टेस्ट। सभी का स्वागत है Tejas चैनल में, सभी को जय हिंद। फर्स्ट क्वेश्चन है, एनसीसी के झंडे में कितने रंग होते हैं? ऑप्शन ए दो रंग, ऑप्शन बी तीन रंग, ऑप्शन सी चार रंग या फिर ऑप्शन डी पांच रंग। टाइम शुरू हो चुका है। एक क्वेश्चन के लिए आपको मात्र बीस सेकंड का टाइम मिलता है और आपका टाइम इधर चल रहा है, ठीक है। तो लिमिट टाइम में आंसर सभी को बताना होगा। चलिए जल्दी, और जो लोग नए होंगे आप चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे, आपको एनसीसी की सारी सही जानकारी Tejas चैनल पर अवेलेबल कराई जाती है। एनसीसी के झंडे में कितने रंग, सभी लोग जल्दी से बताएं। Time up. तो एनसीसी के झंडे में टोटल तीन रंग होते हैं, ऑप्शन बी वाले सही है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, संचार के क्षेत्र में नया नेटवर्क कौन सा आने वाला है? Option A two G, option B three G, option C four G या फिर option D five G. Time शुरू हो चुका है और क्लास आपकी डेली इवनिंग टाइम में आठ बजे कंटिन्यू चलती है, ठीक है। तो क्लास कंटिन्यू करना है। बाकी आपका टेस्ट भी चलता रहता है, क्विज टेस्ट सुबह में जो कि सात बजे। प्लेलिस्ट बना दिया, ठीक है। आपको जो भी जानकारी चाहिए प्लेलिस्ट में से ले लेंगे। संचार के क्षेत्र में नया नेटवर्क कौन सा आने वाला है, जल्दी सभी लोग। Time up. तो संचार के क्षेत्र में नया नेटवर्क फाइव जी आने वाला है, तो ऑप्शन डी वाले से ये five G. Next question number third, Bharat का सबसे ऊंचा पर्वत कंचनजंगा किस राज्य में है? ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश में, ऑप्शन बी सिक्किम में, ऑप्शन सी उत्तराखंड में या फिर ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर में। टाइम शुरू हो चुका है, सभी लोग आराम से और जल्दी जल्दी आंसर बताएं और टेस्ट आप पूरा देंगे, ठीक है। अभी तक अपना सौ परसेंट सिलेक्शन हो चुका है, जितने लोगों ने टेस्ट दिया, बच गए हैं आप लोग। तो जिन्हें भी एनसीसी रहना है आप रोज क्लास करें, टेस्ट डेली दे, सिलेक्शन कंफर्म होगा अगर आप मेरे रूल्स फॉलो करते हैं तो। गुड जोश, फास्ट, टाइम अप। तो भारत का सबसे ऊंचा पर्वत कंचनजंगा ये सिक्किम राज्य में, तो ऑप्शन बी वाले सही है, सिक्किम में। Next question number four, N C C में कितनी विंग होती है? ऑप्शन ए दो विंग, ऑप्शन बी तीन विंग, ऑप्शन सी चार विंग या फिर ऑप्शन डी पांच विंग। टाइम शुरू हो चुका है। एनसीसी में कुल कितनी विंग्स होती है, सभी लोग जल्दी से आंसर बताएं। ऑप्शन आपके सामने है, लिमिट टाइम में जो बताएगा वही रियल टाइगर आउट, सिलेक्शन आपका कंफर्म। चलिए जल्दी, और टेस्ट पूरा देंगे, ठीक है, सत्तर क्वेश्चन पूरा। Time up. तो एनसीसी में कुल तीन विंग होती है, यानी ऑप्शन बी वाले सही है, तीन wing. Next question number five, Bharat और चीन का सीमा रेखा किस नाम से जाना जाता है? Option A L O C, B Radcliffe line, C McMahon line या फिर D L A C. Time शुरू हो चुका है, चलिए जल्दी। और सबसे खास बात कि आपको ये मतलब गेस करके क्वेश्चन नहीं बताया जाता, ये सारे आपके ओरिजिनल क्वेश्चन से जो आपके एनसीसी एग्जाम में ऑल इंडिया में सेम क्वेश्चन, ऑल इंडिया में सेम। चलिए जल्दी, भारत और चीन के सीमा रेखा को किस नाम से जानते हैं? Time up. इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाले सही है, मैकमोहन रेखा, यानी C is the correct answer. Next question number six, खाने वाले नमक का रासायनिक नाम लिखो। Option A sodium chloride, B sodium hydroxide, C hydrogen oxide या फिर option D sodium chlorine. Time शुरू हो चुका है। क्वेश्चन समझिएगा, खाने वाले नमक का मतलब है नॉर्मल सॉल्ट का पूछ रहा है जो हम लोग खाते हैं, उसका रासायनिक नाम यानी केमिकल नेम बताना है। ऑप्शन है sodium chloride, sodium hydroxide, hydrogen oxide या फिर सोडियम क्लोरीन। सभी लोग जल्दी से कमेंट करें। चलिए टाइम अप। तो खाने वाले नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड है, ठीक है, ऑप्शन ए वाले सही है, sodium chloride. Next question number seven, कौन से दो देश पाक स्टेट से अलग होते हैं? ऑप्शन है भारत और पाकिस्तान, ऑप्शन बी भारत और चीन, ऑप्शन सी भारत और श्रीलंका या फिर ऑप्शन डी भारत और नेपाल। टाइम शुरू हो चुका है। पाक स्टेट, काफ़ी लोगों ने नाम नहीं सुना होगा, पाक स्टेट इसको बोलते हैं, ठीक है। तो वह उन दोनों देशों का नाम बताना जो इससे अलग होते हैं। ऑप्शन में भारत और पाकिस्तान, भारत और चीन, सी में है भारत और श्रीलंका और डी में है भारत और नेपाल। तो करेक्ट आंसर जल्दी से कमेंट करें। चलिए टाइम अप। तो पाक स्टेट से अलग होने वाले दो देश हैं, भारत और श्रीलंका, यानी ऑप्शन सी वाले सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, सर्वश्रेष्ठ शांति पुरस्कार कौन सा है? ऑप्शन है Paramvir Chakra, option B Nobel शांति पुरस्कार, ऑप्शन सी अशोक चक्र या फिर ऑप्शन डी साहित्य पुरस्कार। टाइम शुरू हो चुका है। सर्वश्रेष्ठ शांति पुरस्कार कौन सा है? तो सभी लोग जल्दी से आंसर बताइएगा, यानी शांति के लिए दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? ऑप्शन में परमवीर चक्र, नोबेल शांति पुरस्कार, अशोक चक्र या फिर साहित्य पुरस्कार। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो सबसे बड़ा शांति पुरस्कार है नोबेल शांति पुरस्कार, तो ऑप्शन बी वाले सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, पीछे मुड़ कार्यवाही में कितना डिग्री घूमते हैं? ऑप्शन ए नब्बे डिग्री, ऑप्शन बी एक सौ अस्सी डिग्री, ऑप्शन सी तीन सौ साठ डिग्री या फिर ऑप्शन डी एक सौ बीस डिग्री। टाइम शुरू हो चुका है।
पीछे मुड़ यानी अबाउट टर्न में कितना डिग्री टर्न करना पड़ता है? और स्कूल में भी आप लोग और कॉलेज में भी प्रेयर में करते हैं हम लोग पीछे मुड़ दाहिने मुड़ ये सब, तो सभी का सही आंसर होना चाहिए। और मैंने आपको मॉडल पेपर में ही बता रखा है, तो आप मॉडल पेपर कंटिन्यू पढ़ते रहे और टेस्ट कंटिन्यू। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो पीछे मुड़ कार्रवाई में एक सौ अस्सी डिग्री घूमते हैं, ऑप्शन बी वाले से एक सौ अस्सी degree. Next question number ten, दो हज़ार बीस कॉमनवेल्थ गेम्स में भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? ऑप्शन ए सात गोल्ड मेडल, बी बाईस गोल्ड मेडल, सी उन्नीस गोल्ड मेडल या फिर डी इकसठ गोल्ड मेडल। टाइम शुरू हो चुका है, क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा नहीं तो आप फंस सकते हैं। दो हज़ार बाईस कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि बर्मिंघम में हुआ है, तो भारत ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं ये बताना है। सात गोल्ड मेडल, बाईस गोल्ड मेडल, उन्नीस गोल्ड मेडल या फिर इकसठ गोल्ड मेडल। चलिए जल्दी, टाइम अप। तो अभी दो हज़ार बाईस कॉमनवेल्थ में भारत ने टोटल बाईस गोल्ड मेडल अपने नाम किए, ऑप्शन बी वाले से ही बाईस gold medal. Next question number eleven, खाने वाले नमक का सूत्र लिखो। Option A N A C L, B N A two C L, C N A C L two या फिर D N A two C L two. Time शुरू हो चुका है। खाने वाले नमक का सूत्र यानी वही नॉर्मल सॉल्ट का केमिकल फॉर्मूला पूछ रहा है। सिंपल, अगर आप पढ़े होंगे मॉडल पेपर तो, क्योंकि मैंने सारे आंसर्स आपको पहले से अवेलेबल करा रखे हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको पता है ना कितना है, जो मैंने आपको बताया है ओरिजिनल सोलह सौ से भी ज़्यादा, तो आपको सारे पढ़ने पड़ेंगे तब जाके आपके सेम क्वेश्चन आएंगे। टाइम अप। तो खाने वाले नमक का सूत्र एन ए सी एल होता है, तो ऑप्शन ए वाले सही है N A C L. Question number twelve, N C C किस मिनिस्ट्री में आता है? ऑप्शन है स्वास्थ्य मिनिस्ट्री में, बी डिफेंस मिनिस्ट्री में, सी खेल मिनिस्ट्री में या फिर डी इनमें से सभी। टाइम शुरू हो चुका है। जैसे स्वास्थ्य विभाग स्वास्थ्य मिनिस्ट्री में आता है ना, तो उसी तरह से एनसीसी किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? ऑप्शन ए में स्वास्थ्य मिनिस्ट्री में, बी डिफेंस मिनिस्ट्री में, सी खेल मिनिस्ट्री में या फिर डी इनमें से सभी। सभी लोग जल्दी से और दो सेकेंड फास्ट, टाइम अप। तो एनसीसी जब पार्ट ऑफ डिफेंस, मैं आपको अक्सर बताते रहता हूँ कि डिफेंस वाले एनसीसी को बस पेमेंट नहीं मिलता, बाकी हम लोग भी डिफेंस के ही पार्ट है, तो ऑप्शन बी वाले सी डिफेंस मिनिस्ट्री में। Next question number thirteen, football के एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? ऑप्शन है छः खिलाड़ी, बी पंद्रह खिलाड़ी, सी ग्यारह खिलाड़ी या फिर डी बारह खिलाड़ी। टाइम शुरू हो चुका है। How many players play in a team of football? बच्चा वाला क्वेश्चन है, फुटबॉल तो सभी लोग खेलते होंगे या फिर मैच वगैरह देखते होंगे, और मॉडल पेपर में आपको बता रखा हूँ। चलिए जल्दी, छः खिलाड़ी, पंद्रह खिलाड़ी, ग्यारह या फिर बारह खिलाड़ी। फास्ट, Time up. तो फुटबॉल के एक टीम में टोटल ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं, तो ऑप्शन सी वाले सही ग्यारह खिलाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत की प्रथम आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन है? Option Indira Gandhi, B Pratibha Patil, C Sonia Gandhi या फिर डी द्रौपदी मुर्मू। टाइम शुरू हो चुका है। क्वेश्चन ध्यान देने वाली है, भारत की प्रथम आदिवासी महिला पूछा है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, नहीं तो काफी लोग फंस जाएंगे जो लोग नहीं पढ़ के आए होंगे। ऑप्शन में इंदिरा गांधी, प्रतिभा पाटिल, सोनिया गांधी या फिर द्रौपदी मुर्मू। आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन है भारत की पहली? चलिए जल्दी, टाइम अप। तो भारत की प्रथम आदिवासी महिला द्रौपदी मुर्मू, अभी जो नई नई बनी है, ऑप्शन डी वाले सही है, Draupadi Murmu. Next fifteen number, Haridwar किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन ए यमुना नदी के, बी गंगा नदी के, सी ब्रह्मपुत्र नदी के या फिर डी कावेरी नदी के। टाइम शुरू हो चुका है। हरिद्वार किस नदी के किनारे स्थित है यानी बसा हुआ है? तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे बिना किसी देरी के। चलिए फास्ट, हरिद्वार किस नदी के किनारे स्थित है? और मात्र दो सेकंड का टाइम बचा है, टाइम अप। तो हरिद्वार गंगा नदी के किनारे बसा है, ऑप्शन बी वाले से ये गंगा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, भारत में मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए छह मूल अधिकार, बी आठ मूल अधिकार, सी दस मूल अधिकार या फिर ऑप्शन डी बारह मूल अधिकार। टाइम शुरू हो चुका है। मूल अधिकार का यहाँ पे समझिएगा, मूल अधिकार मौलिक अधिकार को ही बोलते हैं, ठीक है, शॉर्ट में। यानी भारत में कुल कितने फंडामेंटल राइट्स है इंग्लिश में बोले तो छह मूल अधिकार, आठ मूल अधिकार, दस मूल अधिकार या फिर बारह मूल अधिकार यानी फंडामेंटल राइट्स। चलिए फास्ट, बच्चा वाला क्वेश्चन है, टाइम अप। तो भारत में टोटल फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार छह है, तो ऑप्शन ए वाले से छह मूल अधिकार। Next question number seventeen, Sardar Bhagat Singh के साथ किस किस को फांसी दी गई थी? ऑप्शन ए सुखदेव और चंद्रशेखर आजाद को, बी राजगुरु और सुभाष चंद्र बोस को, सी सुखदेव और राजगुरु को, या फिर डी राजगुरु और सरदार वल्लभ भाई पटेल को। टाइम शुरू हो चुका है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन जहां भी पूछा था पूछा है, आपका न्यू भर्ती का पूछा गया क्वेश्चन है सारे। भगत सिंह के साथ किन दो लोगों को फांसी दी गई थी, इन लोगों का नाम तीनों का एक साथ लिया जाता है। चलिए जल्दी, ऑप्शन आपके सामने है और सभी का आंसर सही आना चाहिए। Fast, time up. तो भगत सिंह के साथ सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी गई थी, ऑप्शन सी वाले सी, अरे नाम बोलते हैं ना, राजगुरु सुखदेव भगत सिंह सीक्वेंस में, तो आपको याद होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एटीन, रक्त सर्वदाता समूह है यानी कौन सा है? Option A A group, option B B group, option C O group या फिर option D A B group. Time शुरू हो चुका है। चलिए सभी लोग जल्दी से, जो लोग पढ़े होंगे आपको पता होगा, मैंने आपको पहले ही होमवर्क यानी मॉडल पेपर्स में बता रखे सारे क्वेश्चन आंसर के साथ, और ये सारे आपके न्यू भर्ती के पूछे गए क्वेश्चन है। रक्त सर्वदाता समूह मतलब किसी भी ब्लड ग्रुप को दे सकता है ये, ए बी ओ या ए बी। जल्दी, टाइम अप। तो रक्त सर्वदाता समूह है ओ ग्रुप, ऑप्शन सी वाले सही, O group. O blood group किसी भी ब्लड ग्रुप को आप ब्लड दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एनसीसी के डीजी कौन है? Option A lieutenant general Tarun Kumar H, B general Manoj Mukund Naravane, C lieutenant general Gurbir Pal Singh या फिर डी श्री राजनाथ सिंह। टाइम शुरू हो चुका है। ये डीजी जो होते हैं आपके एनसीसी के हेड होते हैं। तो अभी प्रेजेंट में एनसीसी के डीजी कौन है, सभी लोग जल्दी से बताएंगे। Fast, who is the present, और इसका फुल फॉर्म होता है डीजी का डायरेक्टर जनरल, मैंने आपको पढ़ा रखा है और आठ बजे क्लास में भी चलता है शाम में। चलिए टाइम अप। तो अभी वर्तमान में एनसीसी के डीजी हैं लेफ्टिनेंट जनरल गुरबीर पाल सिंह, तो ऑप्शन सी वाले सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, फूलों की घाटी किसे कहते हैं? ऑप्शन है श्रीनगर को, बी जम्मू कश्मीर को, सी उत्तराखंड को या फिर डी हिमाचल प्रदेश को। टाइम शुरू हो चुका है। फूलों की घाटी किसे कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, लेटेस्ट क्वेश्चन है जो आपके भर्ती में पूछा गया, तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे। ऑप्शन में श्रीनगर को, बी जम्मू कश्मीर को, सी उत्तराखंड को या फिर ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश को। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो फूलों की घाटी उत्तराखंड को यानी यूके को कहते हैं शॉर्ट में, तो ऑप्शन सी वाले सी उत्तराखंड को। Next question number twenty one, फलों को पकाने के लिए कौन सा गैस का इस्तेमाल होता है? ऑप्शन ए हीलियम गैस का, बी नाइट्रोजन गैस का, सी एथिलीन गैस का या फिर डी ऑक्सीजन गैस का। टाइम शुरू हो चुका है। फलों को यानी फ्रूट्स को पकाने के लिए किस गैस का इस्तेमाल किया जाता है? तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे। चलिए fast. All are tiger of the Tejas family, जो लोग तेजस के पास आ गए, एनसीसी लेना है तो लेना है, ठीक है, क्योंकि आपको सही जानकारी दिया जाता है बिना टाइम वेस्ट के। चलिए टाइम अप। तो फलों को पकाने के लिए एथिलीन गैस का इस्तेमाल करते हैं, ऑप्शन सी वाले से ethylene. Next twenty two number, Bharat और पाकिस्तान का बंटवारा कब हुआ? ऑप्शन है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, बी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, सी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचास को या फिर डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। टाइम शुरू हो चुका है। भारत और पाकिस्तान का बंटवारा कब हुआ? सभी लोग जल्दी से बताएंगे, डेट के साथ आपको पता होना चाहिए। बहुत इजी और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपके न्यू भर्ती के लिए।
ऑप्शन आपके सामने है, चलिए फास्ट। इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन कब हुआ? Time up. तो भारत और पाकिस्तान का बंटवारा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था, तो ऑप्शन बी वाले सही है। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री नंबर, ये मेंटल एबिलिटी टेस्ट क्वेश्चन है, दिमाग टेस्ट करने वाला, बट आपके एग्जाम में पूछा एक कपड़ा धूप में दस मिनट में सूखता है तो दस कपड़े धूप में कितने मिनट में सूखेंगे? ऑप्शन ए सौ मिनट में, ऑप्शन बी दस मिनट में, सी पचास मिनट में, या फिर ऑप्शन डी बीस मिनट में। टाइम शुरू हो चुका है, चलिए जल्दी। जो इसमें फंस गए तो बच्चा आपका ध्यान फिर क्लास में नहीं है, सबका सही आना चाहिए। पहले समझ लो, मैंने आपको पहले बता दिया आपका माइंड टेस्ट करने वाला क्वेश्चन है, मेंटल एबिलिटी टेस्ट क्वेश्चन है। एक कपड़ा दस मिनट में सूखता है तो दस कपड़े कितने मिनट में धूप में? टाइम अप। तो करेक्ट आंसर होगा दस मिनट में ही सूखेगा ना, क्योंकि धूप सारे कपड़े पर इक्वल लगेगा, तो बी वाले से दस मिनट। बाकी लोग जो गलत हो ध्यान दीजिए। ट्वेंटी फोर नंबर, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाते हैं? ऑप्शन ए ग्यारह जुलाई को, बी पाँच जून को, सी चौदह नवंबर को, या फिर डी तीस जनवरी को। टाइम शुरू हो चुका है। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाते हैं? सभी लोग जल्दी से बताएंगे। ऑप्शन ए है ग्यारह जुलाई को, बी पाँच जून को, सी चौदह नवंबर को, या फिर डी तीस जनवरी को। चलिए fast. World population day, time up. तो विश्व जनसंख्या दिवस प्रत्येक वर्ष ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है, तो ऑप्शन ए वाले से ही ग्यारह जुलाई। Next twenty five number, C B I का फुल फॉर्म लिखे। ऑप्शन है Central Board of India, B Core Bank of India, C Central Bank of India, या फिर D Central Board of India. Time शुरू हो चुका है। Full form of C B I, answer सभी का जल्दी से आना चाहिए। चलिए फास्ट। सी बी आई का फुल फॉर्म क्या होता है? गुड जोश, चलिए जल्दी, और दो सेकेंड, टाइम अप। तो सी बी आई का फुल फॉर्म होता है जो ऑप्शन में दिया है Central Bank of India, option C वाले सही है। नेक्स्ट ट्वेंटी सिक्स नंबर, भारत की जलपरी किसे कहते हैं? ऑप्शन इंदिरा गांधी को, बी किरण बेदी को, सी आरती शाह को, या फिर डी पी वी सिंधु को। टाइम शुरू हो चुका है। भारत की जलपरी किसे कहते हैं? काफी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन पूछा है अभी नए वाले में। चलिए जल्दी, अगर आप सारे क्वेश्चन पढ़ लेते जितना आपको ओरिजिनल अवेलेबल कराया, सोलह सौ से भी ज़्यादा अभी तक एनसीसी भर्ती में पूछ चुके हैं, ऑल इंडिया में सेम क्वेश्चन आते हैं, आपको सारे पढ़ने पड़ेंगे। चलिए टाइम अप। तो भारत की जलपरी आरती शाह को कहते हैं, तो ऑप्शन सी वाले से ही Aarti Shah. Next twenty seven number, सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? ऑप्शन ए रूस, बी चीन, सी भारत, या फिर डी अमेरिका। टाइम शुरू हो चुका है।
तो जल्दी से सभी लोग बताएं, मतलब which country having largest यानी मैक्सिमम पॉपुलेशन, सबसे ज़्यादा लोग किस देश में रहते हैं, किसकी जनसंख्या सबसे अधिक है? रूस की, चीन की, भारत की या फिर अमेरिका की? चलिए जल्दी, टाइम अप। तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश चीन है, यानी ऑप्शन बी वाले से ही है चीन, लगभग एक सौ चौवालीस करोड़ है। ट्वेंटी एट नंबर, पानी का रासायनिक नाम लिखो। Option A sodium chloride, B hydrogen oxide, C hydrogen peroxide या फिर डी हाइड्रोजन ऑक्सीजन। टाइम शुरू हो चुका है। पानी का रासायनिक नाम लिखना है, यानी chemical name of water. Chemical name है, ध्यान दीजिएगा, पहले आया था ना नमक का केमिकल नेम, उसी तरह से पानी का केमिकल नेम क्या होता है। केमिकल फार्मूला इसमें नहीं है, ऑप्शन आपको दिया गया है, इसलिए मिस्टेक नहीं होना चाहिए। चलिए जल्दी सभी लोग, टाइम अप। तो पानी का रासायनिक नाम हाइड्रोजन ऑक्साइड होता है, ऑप्शन बी वाले सही है। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन नंबर, सूर्य खाली स्थान विटामिन प्रदान करता है। Option A vitamin D, option B vitamin C, option C vitamin B या फिर option D vitamin A. Time शुरू हो चुका है। सीधा सा क्वेश्चन है कि भैया सूर्य से हम लोग को कौन सा विटामिन प्राप्त होता है, नहीं मिलता है, यानी सन रे यानी सनलाइट से, सूर्य की किरण से। चलिए जल्दी, ऑप्शन में vitamin D, vitamin C, vitamin B और विटामिन ए। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा? फास्ट, टाइम अप। तो सूर्य हम लोग को विटामिन डी प्रदान करता है, तो ऑप्शन ए वाले से ही vitamin D. Next question number thirty, G S T लागू करने वाला प्रथम देश कौन सा है? Option France, B Germany, C रूस या फिर डी भारत। टाइम शुरू हो चुका है। जी एस टी समझते हैं ना, जी एस टी का फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछता है और काफ़ी लोग फंसते हो। नाइन्टी परसेंट जी एस टी का फुल फॉर्म गलत लिखते हैं, नाइन्टी नाइन परसेंट, बस दो चार लोग सही बताते हैं। तो याद कर लेंगे जी एस टी का फुल फॉर्म भी। तो जी एस टी सबसे पहले किस देश ने लागू किया था? फ्रांस, जर्मनी, रूस या भारत? चलिए जल्दी सभी लोग, टाइम अप। तो जी एस टी सबसे पहले फ्रांस ने लागू किया था अपने देश में, तो ऑप्शन ए वाले सही है, France. Question number thirty one, कोयले की खान कहाँ स्थित है? ऑप्शन है झारखंड में, बी राजस्थान में, सी मध्य प्रदेश में या फिर डी उत्तराखंड में। टाइम शुरू हो चुका है। कोयले की खान कहाँ स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, झारखंड में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में या फिर उत्तराखंड। मतलब सबसे ज्यादा कोयला किस जगह मिलता है, राज्य का नाम दिया तो किस राज्य में? जल्दी, गुड जोश, टाइम अप। तो कोयले की खान झारखंड में है, तो ऑप्शन ए वाले से ही झारखंड में। Question number thirty two, smartphone निर्माता वीवो ने किस खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शन ए विराट कोहली को, बी रोहित शर्मा को, सी महेंद्र सिंह धोनी को या फिर डी ईशान किशन को। टाइम शुरू हो चुका है।
सभी लोग जल्दी से बताएंगे। वीवो कंपनी ने किस खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शन आपके सामने है, विराट कोहली को, रोहित शर्मा को, महेंद्र सिंह धोनी को या फिर ईशान किशन को। चलिए जल्दी, टाइम अप। तो वीवो ने विराट कोहली को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था, ऑप्शन ए वाले C Virat Kohli. Next thirty three, computer का दिमाग किसे कहते हैं? ऑप्शन है मोडेम को, बी माउस को, सी मॉनिटर को या फिर डी सी पी यू को। टाइम शुरू हो चुका है। ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, चलिए जल्दी। यानी कंप्यूटर किसके थ्रू काम करता है? हम लोग का तो दिमाग होता है, तो कंप्यूटर का दिमाग किसे कहते हैं भाई? मोडेम को, माउस को, मॉनिटर को या फिर सी पी यू को। सभी लोग जल्दी से कमेंट करें। टाइम अप। तो कंप्यूटर का दिमाग सी पी यू को कहते हैं, तो ऑप्शन डी वाले से सी पी यू को। Next thirty four number, Mughal वंश का अंतिम शासक कौन था? Option A Babur, B Aurangzeb, C Bahadur Shah Zafar या फिर डी अकबर। टाइम शुरू हो चुका है। Who was the last emperor of the Mughaliya वंश? चलिए जल्दी, बाबर, औरंगजेब, बहादुर शाह जफर या फिर अकबर। यानी मुगल वंश का सबसे अंतिम शासक कौन था? चलिए जल्दी, टाइम अप। तो करेक्ट आंसर होगा मुगल वंश का अंतिम शासक बहादुर शाह जफर था, ऑप्शन सी वाले सही है। बाकी लोग काफी लोग बाबर लिख दिया, भाई बाबर तो पहला था ना, लोग ध्यान रखिए और पढ़िए। थर्टी फाइव नंबर, भारत के कमांडर अभिनंदन ने पाकिस्तान के किस एयरक्राफ्ट को मार गिराया था? ऑप्शन ए एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान को, बी Tejas लड़ाकू विमान को, सी सुखोई लड़ाकू विमान को या फिर डी मिग ट्वेंटी वन लड़ाकू विमान को। टाइम शुरू हो चुका है। अभिनंदन वाला आप लोग न्यूज पढ़े थे ना, और फिर पाकिस्तान ने डर के मारे भारत को अभिनंदन को एक दिन में ही वापस कर दिया था रिटर्न, क्योंकि भारत ने पूरी तैयारी कर ली थी हमला करने की। तो कमांडर अभिनंदन ने पाकिस्तान के किस एयरक्राफ्ट को मार गिराया था? जल्दी से सभी लोग बताएं। टाइम अप। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान को, तो ऑप्शन ए वाले सही है। Next question number thirty six, vitamin C की कमी से होने वाला रोग का नाम बताइए। Option A beri beri, B scurvy, C rabies या फिर डी प्लेग। टाइम शुरू हो चुका है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे गलत है, ठीक है, ये सी है और ये डी है। Which disease Caused by lack of vitamin C, यानी विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग का नाम। सभी लोग जल्दी, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको मैंने आपको समझाया था, ट्रिक भी बताया था याद करने का। ऐसा वाला क्वेश्चन विटामिन सी की कमी से, बी की कमी से। चलिए टाइम अप। तो विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी है स्कर्वी, सी से सा तो स से स्कर्वी, तो ऑप्शन बी वाले सही है, scurvy. Next thirty seven number, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? ऑप्शन है बिहार के, बी उत्तर प्रदेश के, सी गुजरात के या फिर डी राजस्थान के। टाइम शुरू हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले किस राज्य के मुख्यमंत्री थे, मतलब प्रधानमंत्री बनने से पहले। सभी लोग जल्दी से आंसर बताएंगे, बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा और दो हज़ार बाईस में पूछा है, अभी लेटेस्ट क्वेश्चन है, तो जल्दी से सभी लोग, और दो सेकेंड टाइम अप। तो नरेंद्र मोदी पहले गुजरात के मुख्यमंत्री थे, ठीक है, तो ऑप्शन सी वाले सही है, गुजरात के। Question number thirty eight, W H O का पूरा नाम लिखें। ऑप्शन है women health organisation, B world health organisation, C world healthy organisation या फिर D world health orthodox. Time शुरू हो चुका है। Full form of W H O, तो चलिए जल्दी से, डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम क्या होता है? ऑप्शन ध्यान देना, ठीक है, फुल फॉर्म है, थोड़ा मिस्टेक करोगे गलत। गुड जोश, चलिए टाइम अप। तो डब्ल्यू एच ओ का पूरा नाम यानी फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, तो ऑप्शन बी वाले सही है। Next question number thirty nine, Kargil Vijay Diwas कब मनाते हैं? ऑप्शन है सोलह दिसंबर को, बी चौबीस जुलाई को, सी छब्बीस जुलाई को या फिर डी छब्बीस दिसंबर को। टाइम शुरू हो चुका है। कारगिल विजय दिवस यानी कारगिल विक्ट्री डे कब मनाते हैं? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन, जो उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था ना युद्ध, कारगिल युद्ध, तो कारगिल विजय दिवस कब सेलिब्रेट करते हैं प्रत्येक वर्ष? चलिए जल्दी, आराम से, बट जल्दी, लिमिट टाइम है, ठीक है, टाइम आपका इधर चल रहा है नीचे में, तो लिमिट टाइम में आंसर आना चाहिए। टाइम अप। तो कारगिल विजय दिवस प्रत्येक वर्ष छब्बीस जुलाई को मनाते हैं, ठीक है, तो ऑप्शन सी वाले सी छब्बीस जुलाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारत व पाक के बीच की सीमा को क्या कहते हैं? ऑप्शन है L O C, B Radcliffe line, C McMahon line या फिर D L A C. Time शुरू हो चुका है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच की सीमा को यानी बॉर्डर को क्या कहते हैं, किस नाम से बुलाते हैं, ये बताना। ये भी क्वेश्चन दो हज़ार बाईस का नए लेटेस्ट क्वेश्चन, ये सारे पिछले साल नहीं पूछा था। आपको सारे क्वेश्चन बताओ, पिछले साल का भी और इस साल का भी, इसलिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन आपको सोलह सौ से भी ज़्यादा बता चुका हूँ। लॉन्ग आंसर भी पढ़ना है, ठीक है। चलिए टाइम अप।
तो भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा को रेड क्लिफ लाइन बोलते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी वाले सही है। Next question number forty one, कुत्ते के काटने से कौन सी बीमारी होती है? ऑप्शन है dengue, B rabies, C malaria या फिर डी एंथ्रेक्स। टाइम शुरू हो चुका है। इजी क्वेश्चन है, which disease caused by dog bite, यानी कुत्ते जो काटते जो होते बहुत प्यारे लेकिन काटते तो खतरनाक बीमारी होती है, तो कौन सी बीमारी होती है ये बताना है। चलिए जल्दी से सभी लोग गुरजोश, और दो सेकंड मात्र टाइम बचा, टाइम ऑफ। तो कुत्ते के काटने से रेबीज बीमारी होती है, तो ऑप्शन बी वाले से ये rabies. Next question number forty two, सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है बिहार, बी केरल, सी उत्तराखंड या फिर डी दिल्ली। टाइम शुरू हो चुका है। क्वेश्चन समझिएगा, यानी सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा स्टेट कौन सा है। चलिए जल्दी, और डेली आपकी क्लास ऐसी लिमिट टाइम में होगी, ठीक है। तो ये क्लास मोस्ट we आई है और इसमें टाइम वेस्ट भी जरा सा भी टाइम वेस्ट नहीं होता, तो क्लास आप कंटिन्यू करेंगे रेगुलर अगर आपको एनसीसी लेनी है तो। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो सबसे ज़्यादा साक्षरता वाला राज्य केरल है, यानी ऑप्शन बी वाले से ये Kerala. Question number forty three, mobile phone का जनक कौन है? ऑप्शन है Newton, B Alexander Graham Bell, C Galileo Galilei या फिर डी मार्टिन कूपर। टाइम शुरू हो चुका है। Who invent mobile phone? जल्दी से सभी लोग, मोबाइल फोन का जनक कौन है, यानी किसने मोबाइल फोन का आविष्कार किया? ऑप्शन आपके सामने है। Only three second remaining, time up. तो मोबाइल फोन के जनक मार्टिन कूपर है, ठीक है, तो ऑप्शन डी वाले से ही Martin Cooper. Next forty four number, दो हज़ार इक्कीस ओलंपिक में पहला मेडल किसने जीता? ऑप्शन है मीराबाई चानू ने, बी नीरज चोपड़ा ने, सी पीवी सिंधु ने या फिर डी लोवलीना बोरगोहेन ने। टाइम शुरू हो चुका है। दो हज़ार इक्कीस ओलंपिक में पहला मेडल किसने जीता, यानी फर्स्ट मेडल भारत को कौन दिलाया? इसमें भी काफ़ी लोग फंसते हो जो लोग नहीं पढ़ते हो, काफ़ी लोग नीरज चोपड़ा अभी भी लिख रहे हैं, आपको पढ़ने की जरूरत है, ठीक है। तुक्का लगाने से कुछ नहीं होने वाला, सिलेक्शन तो बहुत दूर है। चलिए जल्दी, टाइम अप। तो दो हज़ार इक्कीस ओलंपिक में पहला मेडल भारत को मीराबाई चानू ने वेट लिफ्टिंग में दिलाया, ठीक है, तो ये वाले से मीराबाई चानू। बाकी लोग पढ़िए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, भारत की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी है? ऑप्शन है वैदिक सभ्यता, बी कालीबंगा, सी हड़प्पा सभ्यता या फिर डी महाभारत कालीन सभ्यता। टाइम शुरू हो चुका है। भारत की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी है? और सभी लोग जल्दी से आंसर बताएंगे।
वैदिक सभ्यता, कालीबंगा, हड़प्पा सभ्यता या फिर महाभारत कालीन सभ्यता। तो आंसर सभी का सही होना चाहिए जल्दी, और काउंट करते रहना कितना सही है। Time up. तो भारत की सबसे पुरानी सभ्यता हड़प्पा सभ्यता है, तो ऑप्शन सी वाले सही है, Harappa. Next forty six number, Bharat की राष्ट्रीय पक्षी का नाम बताएं। ऑप्शन है कबूतर, बी बाज, सी मोर या फिर डी तोता। टाइम शुरू हो चुका है। बच्चा वाला क्वेश्चन आ गया भाई, सबका सही होना चाहिए। Write the name of national bird of India. कबूतर, बाज, मोर या फिर तोता। मैं आपको बता रहा था कि आप लोग अपना काउंट करते रहेंगे कितना गलत किए और कितना सही, लास्ट में कमेंट करके बताना कितना सही है सत्तर में। चलिए टाइम अप। तो भारत की राष्ट्रीय पक्षी मोर है, यानी ऑप्शन सी वाले सही है, मोर। Next question number forty seven, Bharat में प्रथम बार रेल कब चलाई गई? ऑप्शन है सोलह अप्रैल अठारह सौ संतावन को, बी अठारह जुलाई अठारह सौ तिरपन को, सी सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, या फिर डी पंद्रह अगस्त अठारह सौ संतावन को। टाइम शुरू हो चुका। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन ये सब पूछ दिया, नहीं पढ़ेंगे, डेट के साथ याद होना चाहिए, तो फिर गलत। भारत में सबसे पहले रेल कब चलाई गई थी ये पूछ रहा है। ऑप्शन आपके सामने है, सभी लोग जल्दी से बताएं, और पाँच सेकंड। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो भारत में प्रथम बार यानी सबसे पहले रेल सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को चलाई गई थी, तो ऑप्शन सी वाले सही है। नेक्स्ट फोर्टी एट नंबर, भारत का राजकीय प्रतीक क्या है? ऑप्शन अशोक चक्र, बी तिरंगा झंडा, सी अशोक का पेड़ या फिर अशोक स्तंभ। टाइम शुरू हो चुका है। भारत का राजकीय प्रतीक क्या है, यानी अपना नेशनल सिंबल कौन सा है, नेशनल साइन, सभी को पता होना चाहिए। सब हम लोग बच्चा क्लास में पढ़ते हैं, इसमें भी काफी लोग फंसते हो। अशोक चक्र काफी लोग अभी भी बता रहे, देख रहे हो, तो आप लोग पढ़िए जरा। चलिए फास्ट, टाइम अप। तो भारत का राजकीय प्रतीक अशोक स्तंभ है, ठीक है, जो कि सारनाथ में है, तो ऑप्शन डी वाले सही, अशोक स्तंभ। फोर्टी नाइन, भारत चीन का युद्ध कब हुआ? ऑप्शन है उन्नीस सौ बासठ में, बी उन्नीस सौ सैंतालीस में, सी उन्नीस सौ पैंसठ में या फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में। टाइम शुरू हो चुका है। बच्चा वाला क्वेश्चन आ गया, और ये क्वेश्चन अभी तक इस बार भी दो हज़ार बाईस में भी बारह पंद्रह जगह पूछ दिया, ऑल इंडिया में जहाँ जहाँ टेस्ट हुआ, और पिछले साल भी पूछा था। तो मोस्ट वीवीआई बहुत ईजी है, एक ही बार हुआ है चाइना से युद्ध, तो कब हुआ ये बताना। और जो लोग नए होंगे आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। चलिए जल्दी, टाइम अप। तो भारत चीन का युद्ध उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, तो ऑप्शन ए वाले सही उन्नीस सौ बासठ। Question number fifty, I C C का फुल फॉर्म लिखे। ऑप्शन है international cricket council, B international cricket court, C Indian cricket council या फिर D international criminal council. Time शुरू हो चुका है।
चलिए जल्दी से आई सी सी का फुल फॉर्म बताइएगा। ऑप्शन आपके सामने है, फुल फॉर्म है तो ध्यान देना, ठीक है। नहीं पढ़े होगे आप लोग तो डेफिनेटली गलत ही बताएंगे जो लोग नहीं पढ़े हो, और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया। जल्दी से, और एक सेकेंड, टाइम अप। तो आई सी सी का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, तो ऑप्शन ए वाले सही है, बाकी सभी गलत हो, आप लोग पढ़िए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है पाँच सितंबर को, बी चौदह नवंबर को, सी पंद्रह जनवरी को, या फिर डी चौदह सितंबर को। टाइम शुरू हो चुका है। When we celebrate Hindi day, दिवस मतलब केवल डेट होता है, ठीक है, तो गलती से भी कोई ईयर नहीं लिखेगा सब्जेक्टिव में। हिंदी दिवस कब मनाते हैं? अभी थोड़े दिन पहले तो था ना हिंदी दिवस। चलिए जल्दी, फास्ट, टाइम अप। तो हिंदी दिवस प्रत्येक वर्ष फोर्टीन सितंबर यानी चौदह सितंबर को मनाते हैं, तो ऑप्शन डी वाले सही है। Next question number fifty two, E V M का फुल फॉर्म लिखें। ऑप्शन है electronic voter machine, B electrical voting machine, C electronic voting machine, या फिर D electrical voter machine. Time शुरू हो चुका है, ध्यान दीजिएगा, इसमें काफ़ी फंस सकते हैं, सारा लग रहा है कि एक ही जैसा बट अलग अलग है, तो जल्दी से। ई वी एम का full form, E V M vote counting होता है, आपको पता है ना, ई वी एम मशीन काफ़ी लोग चोरी कर लेते हैं, तो वही ई वी एम का फुल फॉर्म। और दो सेकंड बचा है, तो जल्दी, टाइम अप। तो ई वी एम का फुल फॉर्म होता है electronic voting machine, option C वाले सही है। Next question number fifty three, Nobel पुरस्कार जीतने वाले पहले एशियाई व्यक्ति का नाम लिखो। ऑप्शन है Rabindranath Thakur, B Rabindranath Tagore, C Mahatma Gandhi, या फिर डी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। टाइम शुरू हो चुका है। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले एशियाई व्यक्ति का नाम बताइएगा सभी लोग जल्दी से, इजी है, चलिए फास्ट, गुड जोश, चलिए टाइम ऑफ हो गया। तो नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले एशिया के व्यक्ति, उनका नाम है रविन्द्रनाथ टैगोर, तो ऑप्शन बी वाले सही Rabindranath Tagore. Next question number fifty four, Bharat के वर्तमान विदेश मंत्री कौन है? ऑप्शन है सुषमा स्वराज, बी प्रणब मुखर्जी, सी श्रीमती निर्मला सीतारमन, या फिर डी डॉक्टर सुब्रह्मण्यम जयशंकर। टाइम शुरू हो चुका है। Current affairs most V I, आपके राज्य से रिलेटेड और सेंटर से दोनों करंट अफेयर्स आपको पता होना चाहिए। मंत्रिमंडल, who is the present foreign minister of India, यानी हमारे विदेश मंत्री कौन है अभी? ऑप्शन आपके सामने है, तो जल्दी सभी लोग, गुड जोश। चलिए टाइम अप। तो अभी भारत के वर्तमान विदेश मंत्री हैं डॉक्टर सुब्रह्मण्यम जयशंकर, यानी शॉर्ट में आप डॉक्टर एस जयशंकर भी याद कर सकते हैं, ठीक है, ये भी सही है, तो डी वाले सही है। Next fifty five number mathematical question है, इसके लिए आपको ट्वेंटी सेकंड मिलेगा, बहुत ईजी है। एक त्रिभुज के दो कोण नब्बे डिग्री और तीस डिग्री है, तो तीसरा कोण बताएं। ऑप्शन है सत्तर डिग्री, बी साठ डिग्री, सी अस्सी डिग्री या फिर डी नब्बे डिग्री। टाइम शुरू हो चुका है। ओनली ट्वेंटी सेकंड, मैथमेटिकल है लेकिन ईजी है, इसलिए बीस सेकंड मिलेगा, एक्स्ट्रा टाइम नहीं। तो बच्चा तीनों एंगल का सम कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री। दो को दिया है तो दोनों को ऐड करके इसमें से माइनस कर देंगे तो ninety degree plus thirty degree add कर देंगे, तो कितना होगा, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ बीस डिग्री कितना हो गया, साठ डिग्री होगा ना। किसका किसका साठ डिग्री आया? चलिए टाइम अप। तो सॉल्यूशन देख लो कैसे सॉल्व करते हैं ट्रेंगल वाला। तो जिनका आंसर ऑप्शन बी है साठ डिग्री, आप लोग सही है, बाकी लोग गलत है, तो बी वाले सही है। नेक्स्ट फिफ्टी सिक्स नंबर, वायु सेना दिवस कब मनाते हैं? ऑप्शन है आठ अक्टूबर को, बी चार दिसंबर को, सी पंद्रह जनवरी को या फिर डी छब्बीस जनवरी को। टाइम शुरू हो चुका है। When we celebrate air force day, most V V I question है, डिफेंस से रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अक्सर पूछता है। स्टेटस तो सब लोग लगाते हैं ना जब भी एयरफोर्स डे होता है, और आर्मी डे हो या नेवी डे हो, चलिए जल्दी, या फिर एनसीसी डे हो। गुड जोश, टाइम अप। तो वायुसेना दिवस प्रत्येक वर्ष आठ अक्टूबर को मनाते हैं, तो ऑप्शन ए वाले सही, आठ अक्टूबर को। Next question number fifty seven, Bharat के वर्तमान उपराष्ट्रपति का नाम बताएं। ऑप्शन है भैरोसी शेखावत, बी मोहम्मद हामिद अंसारी, सी जगदीप धनखड़ या फिर डी मिस्टर वेंकैया नायडू। टाइम शुरू हो चुका है। Who is the present vice president of India? तो सभी लोग जल्दी से बताएंगे, भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति का नाम बताएं बिना किसी देरी के। चलिए जल्दी, फास्ट, टाइम अप। तो भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति हैं जगदीप धनखड़, तो ऑप्शन सी वाले सी है Jagdeep Dhankhar. Next question number fifty eight, television का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है न्यूटन ने, बी अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने, सी गैलीलियो गैलीली ने या फिर डी मार्टिन कूपर ने। टाइम शुरू हो चुका है। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? सभी लोग जल्दी से बताएंगे। चलिए फास्ट, और डेली क्लास टाइम से, ठीक है, समय से कीजिएगा, सुबह शाम दोनों टाइम जब भी क्लास होता है। सुबह ऑल ईयर नहीं होता लेकिन शाम में आपकी रेगुलर आठ बजे शाम में चलेगी, ठीक है, पूरे साल। चलिए टाइम अप। तो टेलीविजन का आविष्कार अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था, ऑप्शन बी वाले सही है। Next question number fifty nine, उड़न सिख को किसके नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है मिल्खा सिंह को, बी पी टी उषा को, सी मेजर ध्यानचंद को या फिर नीरज चोपड़ा को। टाइम शुरू हो चुका है।
उड़न सिख को किसके नाम से जाना जाता है? ऑप्शन आपके सामने है, तो जल्दी सभी लोग बताएंगे, इजी है। चलिए फास्ट, इसका आंसर सभी का सही आना चाहिए, फिर भी कुछ लोग गलत जा रहे हैं तो आप लोग पढ़िए, ठीक है। चलिए जल्दी से, टाइम अप। तो उड़न सिख को मिल्खा सिंह के नाम से जानते हैं, तो ऑप्शन ए वाले सी मिल्खा सिंह को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, थल सेना दिवस कब मनाते हैं? ऑप्शन है आठ अक्टूबर को, बी चार दिसंबर को, सी पंद्रह जनवरी को, या फिर डी छब्बीस जनवरी को। यानी आर्मी डे कब मनाते हैं? टाइम शुरू हो चुका है, सभी लोग जल्दी से बताएंगे। When we celebrate army day. चलिए जल्दी, थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? बिना किसी देरी के सभी का आंसर आना चाहिए। गुड जोश, टाइम अप। ठीक है, अभी तो बट कुछ लोग फिर भी गलत है। तो थल सेना दिवस यानी आर्मी डे प्रत्येक वर्ष पंद्रह जनवरी को मनाते हैं, तो सी वाले सी है। देखिए केवल आर्मी लवर बोलने से नहीं होता है, आपको पढ़ना पड़ेगा तभी आर्मी मिलेगी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, भारतीय गणतंत्र दिवस कब मनाते हैं? ऑप्शन है पंद्रह अगस्त को, बी पाँच जून को, सी छब्बीस जुलाई को, या फिर डी छब्बीस जनवरी को। टाइम शुरू हो चुका है। When we celebrate Indian Republic Day, इसका आंसर तो जो गलत कर दिया मतलब आप बिल्कुल नहीं पढ़ते और आपका ध्यान भी क्लास में नहीं है, एकदम बच्चा वाला। ये हमारा राष्ट्रीय त्यौहार है, हर साल मनाते हैं, झंडा लेके निकलते हो, तो कब मनाते हैं गणतंत्र दिवस? सभी लोग जल्दी से बताएं। और जब आप एनसीसी ज्वाइन करेंगे तो आप एनसीसी यूनिफॉर्म में मनाएंगे, टाइम अप, और परेड भी करेंगे, तो आप बढ़िया से मेहनत करें। तो भारतीय गणतंत्र दिवस प्रत्येक वर्ष छब्बीस जनवरी को मनाते हैं, तो ऑप्शन डी वाले सी छब्बीस जनवरी को। Next question number sixty two, Bharat का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? ऑप्शन है आम का पेड़, बी पीपल का पेड़, सी अशोक का पेड़, या फिर डी बरगद का पेड़। टाइम शुरू हो चुका है। Which is the national tree of the India? Second third class का क्वेश्चन का लेवल है, टाइम इधर आपका चल रहा है, ठीक है, तो लिमिट टाइम में बताना है सही आंसर, और आप तभी बता पाएंगे जब आप पढ़ के आएंगे। प्लेलिस्ट में सारे मॉडल पेपर से बाकी ऐप पी डी एफ जल्दी आ जाएगा। चलिए जल्दी, टाइम अप। तो भारत का राष्ट्रीय पेड़ यानी नेशनल ट्री बरगद का पेड़ है, ऑप्शन डी वाले सी बरगद का पेड़। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Option A vitamin D, B vitamin C, C vitamin B या फिर डी विटामिन ए। खट्टे फलों में पूछा है, तो ऑप्शन टाइम आपका शुरू हो चुका है। यानी राइप फ्रूट्स में कौन सा विटामिन होता है? Vitamin D, vitamin C, vitamin B या फिर विटामिन ए। इसका आंसर सभी का सही होना चाहिए, ठीक है। केवल फल खाते हो, आंसर भी पता होना चाहिए, आपके एग्जाम में पूछा है।
चलिए टाइम अप। तो खट्टे फलों में विटामिन सी पाया जाता है, तो ऑप्शन बी वाले C vitamin C. Next question number sixty four, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? ऑप्शन है भगत सिंह ने, बी सुभाष चंद्र बोस ने, सी लाल बहादुर शास्त्री ने या फिर डी महात्मा गांधी ने। टाइम शुरू हो चुका है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, शास्त्री जी या फिर महात्मा गांधी। चलिए जल्दी से, बहुत इजी है, ये काफ़ी फेमस नारा है। कुछ लोग सुभाष चंद्र बोस और गांधी कर रहे हैं, तो आप लोग पढ़िए, गलत हो। चलिए टाइम अप। तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा ये शहीद आजम भगत सिंह ने दिया था, तो ऑप्शन ए वाले से भगत सिंह ने। सिक्सटी फाइव नंबर, जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है महावीर, बी अजितनाथ, सी संभावनाथ या फिर डी ऋषभदेव। टाइम शुरू हो चुका है। मतलब जैन धर्म के संस्थापक मतलब इसकी शुरुआत किस किसने किया, स्थापना किसने किया था, ये बताना है। जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? महावीर, अजितनाथ, संभावनाथ या फिर ऑप्शन डी ऋषभदेव। चलिए जल्दी, गुड जोश, टाइम अप। तो जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव थे, तो ऑप्शन डी वाले C Rishabhdev. Next sixty six number, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है अठारह सौ सतासी में, बी उन्नीस सौ पचासी में, सी अठारह सौ पचासी में या फिर डी उन्नीस सौ सैंतालीस में। टाइम शुरू हो चुका है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? सभी लोग जल्दी से बताएंगे बिना किसी देरी के। चलिए फास्ट। When established Indian Rashtriya Congress, National Congress. Good जोश, अभी तो सब लोग, फिर भी कुछ लोग गलत हैं, तो टाइम ऑफ हो गया। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी, तो ऑप्शन सी वाले सी अठारह सौ पचासी। ये भी क्वेश्चन बहुत जगह पूछा है इस बार भी, बढ़िया से पढ़िए सारे। और तीन question sixty seven, S I का फुल फॉर्म लिखें। ऑप्शन है subject inspector, B sub inspector, C sub inspection या फिर डी सूबेदार इंस्पेक्टर। टाइम शुरू हो चुका है। एस I जानते हैं ना आप लोग, कुछ लोग एस I का तैयारी भी करते होंगे कि हाँ भाई हमें दरोगा बनना है, उसका फुल फॉर्म बताइए, एस I का फुल फॉर्म क्या होता है। चलिए जल्दी, आंसर सही होना चाहिए सभी का, बहुत ईजी है। और ये भी काफ़ी जगह सारे क्वेश्चन आपको ओरिजिनल है, इसी में से क्वेश्चन आपका आते हैं मैक्सिमम ऑल इंडिया में और तीनों विंग्स के लिए। फास्ट, टाइम ऑफ हो गया। तो एस I का फुल फॉर्म सब इंस्पेक्टर होता है, तो ऑप्शन बी वाले से sub inspector. Question number sixty eight, Bharat के वर्तमान रक्षा मंत्री कौन है? ऑप्शन है श्रीमती निर्मला सीतारमन, बी श्री राजनाथ सिंह, सी अरुण जेटली या फिर D general Manoj Mukund Naravane. Time शुरू हो चुका है।
Current affairs most P V I, who is the present defence minister of India? चलिए जल्दी, अभी थोड़ी देर पहले आया था विदेश मंत्री, तो करंट अफेयर्स पूछता ही पूछता है। आपके राज्य का भी पूछ देगा कि आपके राज्य के शिक्षा मंत्री कौन है, राज्यपाल कौन है, मुख्यमंत्री, ये सब। टाइम अप। तो भारत के भी रक्षा मंत्री हैं श्री राजनाथ सिंह, तो ऑप्शन बी वाले सही है, Shri Rajnath Singh. Next question number sixty nine, विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा सरदार वल्लभ भाई पटेल की किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है बिहार में, बी राजस्थान में, सी गुजरात में या फिर डी उत्तर प्रदेश में। टाइम शुरू हो चुका है और एक क्वेश्चन बचा है, तो आप लोग देख सकते हैं मतलब सत्तर question forty to forty five minutes में, तो इतना कम टाइम में आपको कोई पढ़ाएगा नहीं और बेस्ट ओरिजिनल क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोग डेली क्लास करेंगे बढ़िया से और पढ़ के आएंगे, ठीक है। अब टाइम वेस्ट नहीं करना, इसलिए मैंने लिमिट टाइम वाला क्लास भी शुरू कर दिया। चलिए टाइम अप। तो विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा सरदार वल्लभ भाई पटेल की गुजरात में है, तो ऑप्शन सी वाले से ये गुजरात, पूरी दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है। Last question number seventy, Delhi चलो का नारा किसने दिया? ऑप्शन है भगत सिंह ने, बी सुभाष चंद्र बोस ने, सी लाल बहादुर शास्त्री ने या फिर डी महात्मा गांधी ने। टाइम शुरू हो चुका है। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? भगत सिंह ने, सुभाष चंद्र बोस ने, लाल बहादुर शास्त्री ने या फिर डी महात्मा गांधी ने। सभी लोग जल्दी से बताएंगे। चलिए fast, only twenty second, extra time नहीं, ठीक है। और आपको डेली टेस्ट देना है, हाँ ठीक है, परफेक्ट। और क्विज टेस्ट भी। टाइम अप। तो दिल्ली चलो का नारा ये सुभाष चंद्र बोस का था, ठीक है, तो ऑप्शन बी वाले सही है। और अभी आप लोग कमेंट करके बताएं विनर कौन है भाई, सत्तर में सत्तर किसका सही है? उम्मीद तो बहुत कम है कि एक दो लोग ही होंगे, लेकिन जिनका आज सत्तर में सत्तर नहीं है तो आप लोग कल से फुल तैयारी करके आएंगे, ठीक है। क्वेश्चन कहीं से भी हो सकता है, टोटल सैंतीस मॉडल पेपर से, यानी सोलह सौ क्वेश्चन में से कहीं से भी आपका हो सकता है। बताऊंगा नहीं कि इस मॉडल पेपर से, क्योंकि आप सारे मॉडल पेपर से आपको पढ़ने पड़ेंगे, तो आप रेगुलर पढ़ते रहे सैंतीस सौ मॉडल पेपर। आपका कितना सही है, सत्तर नहीं तो कितना है, चालीस, बीस, पचास, साठ, कमेंट करके बताए, ठीक है। और क्लास आपकी डेली टाइम में होगी और आप पढ़ेंगे कहाँ से भाई, तो आपको सारे मॉडल पेपर्स इस वेबसाइट पर मिलेंगे। आप गूगल पे सर्च करेंगे W W W dot Tejas N C R dot com, यहाँ पर सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, हिंदी इंग्लिश दोनों में। बाकी आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक ग्रुप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हो। इस ग्रुप पर मैं इसमें सारे एनसीसी जिनको लेना है वही लोग हैं, और उसमें मैं नोट्स सेंड कर देता हूँ, ठीक है। एनसीसी भर्ती वाले जो आपको होमवर्क देता हूँ सारा कुछ, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में। और बाकी जो लोग इंस्टाग्राम यूज करते हो आप लोग इंस्टाग्राम पे मेरे कॉन्टैक्ट में आ जाएंगे, मेरी इंस्टाग्राम की आईडी मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, ठीक। और कोई दिक्कत हो तो इंस्टाग्राम पर मैसेज, ठीक है। फिर मिलते हैं कल सेम टाइम में, आप लोग क्लास करेंगे और पढ़ के आइए, सत्तर में सत्तर सही होना चाहिए, ठीक है, तभी आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। फिर अभी के लिए इतना ही, सभी को बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद, जय हिंद।